Hello everyone, welcome to the channel. आज है 29 नवंबर। 29 नवंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होंगे आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा in Hindi and English language. Current affair के साथ साथ इंपॉर्टेंट स्टैटिक पोर्शन भी होगा, काफ़ी सिंपल वे में एक्सप्लेन करूंगा। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर दें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक ऑन टाइम पहुंच जाए। एंड फॉर पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो। टेलीग्राम पे फॉलो करने के लिए सिंपली हमारे चैनल, चैनल का नाम सर्च कीजिए एंड ज्वाइन कीजिए। तो शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs. दो क्वेश्चन आपको आंसर करने होते हैं प्रीवियस डे के। सबसे पहले जो आपको आंसर करना है, 70 feet tall Lord Buddha statue has been unveiled in which Indian state. तो कहाँ पे ये बनाया गया, इसका आंसर बताना है। And second question is which airport is going to be renamed after Atal Bihari Vajpayee ji. Atal Bihari Vajpayee ji पे के नाम पे ये एयरपोर्ट का नाम रखा जाएगा, ये आपको बताना है कि ये कौन सी स्टेट में है। एंड अब शुरू करते हैं आज के important current affairs. First question is and most important question, what is the name of new satellite to be launched by ISRO on 29 November 2018? यानी कि आज ही के दिन ISRO वाले इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन एक सैटेलाइट लॉन्च करने वाली है, उसका नाम बताना आपको। उसका जो करेक्ट आंसर होगा जी ऑप्शन नंबर ए, हाइसिस, यानी कि हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट। देखो ये सैटेलाइट आज ही के दिन लॉन्च होगी, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है इसको लॉन्च करने का, to study about the earth surface from the space. ठीक है, तो ये लॉन्च करेंगे एंड इस हर सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए एक लॉन्च व्हीकल यूज होता है एंड इसके लिए जो लॉन्च व्हीकल यूज होगा वो है P S L V C forty three. ये भी आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। एंड पी एस एल वी की फुल फॉर्म है polar satellite launch vehicle. Okay, तो ये चीज़ याद रखो एंड इसे लॉन्च करेंगे ISRO यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसके हेडक्वार्टर्स हैं बेंगलुरु में एंड इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 15 अगस्त 1969 में and father of Indian space research organisation Vikram Sarabhai. ठीक है, तो ये चीज़ें याद रखो। एंड एक और चीज़, वीडियोस पसंद आ रहे होते तो लाइक भी ज़रूर करा करो, साथ में इसे शेयर करा करो एंड ज़्यादा लोगों से शेयर करो। आपके लाइक्स के अकॉर्डिंग ही मैं इसको आइडिया ले पाता हूँ कि आप लोगों के लिए वीडियो कितने हेल्पफुल रह रहे। एंड आज के वीडियो का एक टारगेट सेट करते हैं, लाइक्स टारगेट का 500 लाइक्स का आज का टारगेट है एंड आप लोगों को अगर पसंद आ रहे हो तो आप इसे ज़रूर अचीव करोगे। सो करते हैं next question. Recently who has been elected as a new chief election commissioner of India. तो न्यू चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो अपॉइंट होंगे उनका नाम है सुनील अरोरा। ठीक है, तो जो प्रेजेंटली हमारे हैं ओपी रावत यानी कि ओम प्रकाश रावत, वो फर्स्ट दिसंबर 2018 को उनकी एज 65 इयर्स हो जाएगी एंड वो रिटायर हो जाएंगे। ठीक है, तो अब ये 2 दिसंबर 2018 को ये शपथ लेंगे एंड ये इनका नाम क्या है, इनका नाम है सुनील अरोड़ा एंड इन्हें जो शपथ दिलाएगा वो दिलाते हमारे प्रेसिडेंट। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखो। एंड उसके बाद अबाउट सुनील अरोरा, ये जी सुनील अरोरा 1980 राजस्थान कैडेट के आईएएस ऑफिसर है। तो ये चीज़ याद रखो। एंड उसके बाद जो फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर हमारे इंडिया के थे, इंडिपेंडेंट इंडिया के, उनका नाम भी याद रख लो, उनका नाम था सुकुमार सेन, ठीक है। तो वो हमारे इंडिया के फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। एंड इसका जो करेक्ट आंसर है Sunil Arora. Then next question is, in which city of India 14th Hockey World Cup 2018 is being organized from November 28, यानी कि कल से ही ये स्टार्ट हो गया। ये आपको बताने कि कौन सी जगह स्टार्ट हुआ। ये हुआ जी उड़ीसा की कैपिटल, कैपिटल भुवनेश्वर में, यानी कि उड़ीसा में, ठीक है। एंड इसके रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट, जो हॉकी वर्ल्ड कप के रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो इस बारी का मास्कट रखा गया ऑयली टर्टल, ठीक है, ऑयली नाम जिसका, ऑयली टर्टल जिसका इसका मास्कट रखा गया। एंड इसके रिलेटेड जो इसकी एंथम जय हिंद वो किसने गाई, वो गाई है जी ए आर रहमान ने, ठीक है। एंड उड़ीसा में हुआ, ये मेंस का है, वुमेन्स का हो चुका है 2018 का, 2018 का वुमेन्स का हुआ था लंदन में एंड उसे जीता था नीदरलैंड। इसमें टोटल 16 कंट्रीज पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। एंड ये उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में है। अबाउट उड़ीसा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आप देख लो, ठीक है। कैपिटल है Bhubaneswar, CM Naveen Patnaik, governor Ganeshi Lal and chief justice justice K S Kaveri and बाकी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। अब करते हैं next. Who has recently laid the foundation stone of Dera Baba Nanak Kartarpur Sahib corridor, ठीक है। अभी इसकी आधारशील रख, आधारशीलता रख दी गई है। ये आपको बताना है कि ये किसने रखी। सबसे पहले तो इसका आंसर बता दूं, इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, हमारे vice president M Venkaiah Naidu. Basically है क्या कि ये पाकिस्तान में एक सिखों का काफ़ी पवित्र तीर्थ स्थल है, जहां सिखों के फर्स्ट गुरु जो गुरु नानक जी थे, उन्होंने अपने लास्ट के अराउंड 18 टू 20 ईयर्स अपने वहाँ पे स्पेंड किए। एंड ये जो तीर्थ स्थल है वो है पाकिस्तान में। अब जो वहाँ जो जाना चाहते थे सिख्स वहाँ उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती थी जाने में। अब ये कॉरिडोर खोला गया ताकि जितने भी सिख्स वहाँ जाना चाहें ईजिली जा सकेंगे, ठीक है। एंड ये कहाँ पे है राइट ना, ये पाकिस्तान में। एंड इसका उद्घाटन किसने किया इस कॉरिडोर का, ये किया एम वेंकैया नायडू ने, ठीक है, जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है। एंड ये पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में अबाउट पाकिस्तान हमारी नेबरिंग कंट्री है। कैपिटल उसकी इस्लामाबाद, वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो आरिफ अलवी एंड वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर अभी बने new president and prime minister दोनों न्यू ही है, आरिफ अलवी जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। अब करते हैं next one. Then next is which country's player has become the third bowler in the world to take 10 wickets in a test match in a single day, यानी कि एक ही दिन में उन्होंने, मतलब उन्होंने सिंगल डे में 10 के 10 विकेट ले लिए, एक ही बॉलर ने 10 विकेट्स ले लिए। किसी टीम के प्लेयर हैं वो, उनका नाम बताना है आपको, उनका नाम सबसे पहले याद रखो यासिर शाह। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी टीम के हैं, ये है पाकिस्तान के, ठीक है। इन्होंने 10 के 10 विकेट्स ले लिए, एक ही काफ़ी बड़ी चीज़ है, ये काफ़ी कम चीज़ लोग कर पाएंगे ये। एंड इसके बाद देखो ये थर्ड बने, इससे पहले दो लोग कर चुके हैं, इससे पहले इससे पहले सब फर्स्ट टाइम जो किया था ये 1956 में जिम लेकर ने, जिम लेकर ने ये 10 विकेट्स ली थी। देन उसके बाद हमारे एक इंडियन अनिल कुंबले, अनिल कुंबले ने 1999 में पाकिस्तान की के खिलाफ मैच में 10 की 10 विकेट्स ली थी। अब ये पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है यासिर शाह, इन्होंने 10 विकेट्स ले लिए। तो ये चीज़ याद रखो, okay. Then next is recently where was the inauguration of Hausla 2018, यानी कि हौसला 2018 का उद्घाटन कहाँ हुआ। बेसिकली ये है क्या, सबसे पहले आंसर बता दूं, इसका जो करेक्ट आंसर है option number D New Delhi, ठीक है। चिल्ड्रंस का एक पार्टिसिपेशन होगा, एक कॉन्टेस्ट है जहाँ पे वहाँ उनके पेंटिंग कंपटीशंस होंगे, डांस कंपटीशन होंगे, चेस कंपटीशंस होंगे, तो इसका नाम टाइटल दिया गया इसको हौसला, ठीक है। तो ये कहाँ पे शुरू हुआ, इनॉग्रेशन कहाँ हुई इसकी, इसकी हुई हमारी कैपिटल न्यू दिल्ली में। एंड इसके रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद रख लो, minister of women and child development जो है वो है Maneka Gandhi. Then next is recently the foreign minister of which country has come to visit to India, ठीक है। किसी कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर हमारे इंडिया में आए हुए, तो वही आपको बताना है कि कौन से कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं, ठीक है। तो ये देखो मालदीव्स के भी आए थे, अब ये रोमानिया के भी आए हुए हैं, ठीक है। इसमें याद रखो रोमानिया। अब देखो एग्जामिनर आपसे कैसे क्वेश्चंस पूछता, अब देखो हमारे कंट्री में अक्सर डेली कोई ना कोई बाहर से आया होगा, अब आप कितने याद रखोगे, बट उसके रिलेटेड देखो जैसे अब रोमानिया गया है, रोमानिया इन न्यूज़ था, मैं भी अब वहाँ की आपसे कैपिटल पूछ सकते हैं, करेंसी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अबाउट रोमानिया, रोमानिया की जो कैपिटल है बुचारेस्ट, एंड वहाँ की जो करेंसी है रोमानियन ल्यू। प्रेसिडेंट है लॉस लोहानिस, एंड वहाँ के जो जो फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं उनका नाम भी याद रखो मिस्टर टियोडर मैली स्कैनो। एंड इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो है सुषमा स्वराज, ओके। एंड एक क्वेश्चन और है, ये इसका ऑलरेडी मार्क्ड है। देखो which medal Manu Bhaker won in the junior sports pistol recently national shooting championship. तो मनु भाकर ने देखो जब भी गोल्ड जीता है कोई भी वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। मनु भाकर ने इस नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड जीता है। एंड मनु भाकर कहाँ की है, वो है हरियाणा की। Then next is on which day national organ donation day is observed. National organ donation day कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है ये आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा जी 27 नवंबर, ठीक है। यानी कि ये इसमें होता क्या है बेसिकली इसे ऑब्जर्व करते अवेयर किया जाता है कि अगर आप अपने ऑर्गन्स डोनेट करते हो, लेट्स सपोज अगर आप अपनी आईज डोनेट करते हो तो आपके जाने के बाद आपकी आईज ही किसी के लिए काम आ जाएंगी। तो इसी के रिलेटेड ये सारी अवेयरनेस क्रिएट की जाती है। तो ये कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है, ये किया जाता है 27 नवंबर की। ये नेशनल है, ये चीज़ याद रखना। जो वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे वो डिफरेंट डेट को किया जाता है, वो किया जाता है थर्टींथ अगस्त को, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखो आप।
Then next is on 27th November, uh, 27th November NASA which spacecraft successfully landed on Mars? तो किसी नासा की एक स्पेसक्राफ्ट जिसने सक्सेसफुली लैंडिंग की स्पेस में, तो ये बताना है कि सरफेस ऑफ मार्स पे, तो उसका नाम क्या है, ठीक है, ये याद रखो आप, NASA space agency of USA, तो ये है जी InSight. Okay, then next is recently NCC day has been celebrated on which date? तो एनसीसी डे कौन सी डेट को सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये किया जाता है 25 नवंबर को, ठीक है। एक्चुअली मैं 28 के Current Affairs एंड कुछ डेट के इंपॉर्टेंट Current Affairs मिस हो गए थे बीच में, तो वो सारे भी आज के दिन ही इंक्लूड किए, ठीक है। तो ये कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? 25 नवंबर को। हर साल 25 नवंबर को नहीं किया जाता, बिकॉज ये लास्ट संडे ऑफ नवंबर किया जाता था। अब इस बारी जो लास्ट संडे 25 को आया, अब मैं भी नेक्स्ट ईयर किसी और डेट को आएगा, तो उसके हिसाब से किया जाता है। लास्ट संडे ऑफ नवंबर को किया जाता है एनसीसी डे, ठीक है। एनसीसी की full form national cadet corps. Then next is मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने राज्य और केंद्रीय सरकार शासित प्रदेशों को किस कक्षा के बच्चों को होमवर्क नहीं देने का निर्देश दिया, ठीक है। ये कौन से क्लास के बच्चे अब जिनको होमवर्क नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये है जी क्लास फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। काफ़ी कुछ चेंजेस भी किए। अब देखो आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चे, उनका उतना खुद का वेट नहीं होता और उस अपने से ज़्यादा उनके बैग्स का लोड होता है, तो वो उस पर भी ध्यान रखे जाएंगे ताकि ज़्यादा बुक्स वगैरह नहीं लिया जाए। अब ये होमवर्क का बर्डन इन बच्चों के सिर से हट जाएगा। तो ये कौन से क्लास के बच्चे? First and second. And minister of human research and development जो है वो है Prakash Javadekar. Then next is which Indian industrialist was selected to the highest civilian honour of France Knight of Legion of Honours, ठीक है। फ्रांस का सबसे सर्वोच्च सम्मान नाइट ऑफ लीजन, तो हमारे इंडियन ने इन्हें दिया जाएगा। इनका नाम बताना आपको, तो इनका नाम है आजिम प्रेम जी। अब इन्हें दिया क्यों जाएगा? For contribution towards philanthropy. Philanthropy मतलब इन्होंने जो गरीब लोग हुए ना, जो नीडी लोग हुए, उनकी मदद की है, ठीक है। And contribution towards I D I T sector, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर को बढ़ावा दिया। इनका नाम क्या है? आजिम प्रेम जी, ठीक है। देखो ये होगी जी आज के हमारे important current affairs. I hope आप सबने वीडियो एंजॉय ज़रूर किया। एक्चुअली हेल्थ इश्यूज है, कोल्ड काफ़ी ज़्यादा है, मैं भी आपको वॉइस भी आज चेंज लग रही होगी। तो आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs ओवर हो गए। उम्मीद करूँगा वीडियो पसंद ज़रूर आया। अच्छा लगता है तो उसे लाइक ज़रूर करा करो, साथ में इसे शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कभी भी लगता है कि आपके लिए हेल्पफुल है देन श्योरली आप इसे शेयर करा करो अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड बाकी जितने भी आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं आप इसे शेयर कर सकते हो ताकि और लोग हमारे साथ जुड़ें एंड उनका बेनिफिट उन सभी लोगों को। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching the video. See you in my next video. Until take care, best of luck and have a nice day.